जाए मा मरी आप सभी को मरी मा अपासक में आप सबका फेर एक बार स्वागत है आशा करता हूँ माता मरी के बाप सब पर बनी रहे आज मैं आपके लिए एक और साधना लेकर आया हूँ बैहट नरसिंग की आप लोगोंने बैहा नरसिंग सुना होगा मैंने ही साधना के बारे में आपको बताया था यूटीब पर सबसे पहली बार कि बैहा नरसिंग कौन है बैहा नरसिंग एक ऐसी अवस्था है बाबा नरसिंग जो है इनके बैहा नरसिंग एक ऐसी अवस्था है जिसमें वो बड़े ही उग्र हो जाते हैं और बेहट नार सिंग, बेहट का पहले मतलब समझे, देहाती भासा में बेहट का मतलब यह है, जिसके हट की कोई हद ना हो, जो जिद्धी है बड़ा, इसलिए ये साधना जो गुरू नहीं है जिनके वो ना करें, ठीक, अब आते हैं, आपको समझ में आ गया कि बेहट नार सि कौन है, नारी की भाजी में जो चलते हैं, ठीक, बेहट नार सिंग, बहुत सारी इनके बारे में आप वाहें हैं, कि ये सिर्फ तामसिक पद्धिती पे भी चलते हैं, तामसिक पद्धिती पे भी चलते हैं, ठीक, इनका जबलपुर में भी मंदर है, इनका बाहर, आप किसी भी कारे को कर सकते हैं, चाहे हो शटकर्म हों, चाहे कोई से भी प्रयोग हों, नौकर्म प्रयोग हों, दरबार लगाना, उतारना, जितने भी भूत प्रेद बाधा उतारना, मसान उतारना, ये सारी चीज़े वो हल कर देते हैं, क्योंकि ये काफी उगर शक्ति होने के कारण ये आप घर के अंदर करेंगे तो एकएं स्थान पर करें ठीक ये 설명 कि आप जो फैमिली परसन है उसके मतलब एक ही रूम है और वहीं पर सारा कुछ कर रहे हैं तो नहीं क्योंकि साधना काली में आपको ऊसमें नीचे करना है नीचे शैन करना आप सात्विक भोजन लेंगे सात्विक भोजन लेना मतलब ये कि आप बिल्कुल तामसिक भोजन बडी, गुटका, तमाकू, सिगरेट, दारू, मास, मटन, मचली, अंडे ये सारी चीज़े नहीं लेंगे लस्टन पर आज अगर खा सकते हैं आप तो खाईए अन्रता अगर आपको असे भी तमस गोड़ उत्पन हो रहा है तो वो भी नहीं लीज़िए फिक, अब आते हैं साधना कितने दिन की है इनकी साधना आपको करनी है एक किस दिन साधना का जो काल रہेगा, साधना का जो समय रहेगा रात में ही रहेगा रात के अलावा आपके साथ ना वो अगर आप चाहें जो सुबह करें दिन में मंतर जाप करें तो नहीं रात में ही करेंगे ठीक उगर परचन शक्ति है क्योंकि इसलिए रात में ही इनको करेंगे साथ आप सिद्ध 21 दिन आपको जब इसका चाप पून हो जाएगा उसके बाद हवन करना है अब जब संक्या पे आते हैं प्रती दिन आपको पांच माला करनी है इसमें क्योंकि मंतर शाबर है एक माला में ही आपको कम से कम 15-20 मिनिट लग जाएगा तो शाबर मंतर पढ़ने में और याद करने में सटीक है उनको 10 मिनिट लग सकता है जो नए है तो उनको 20-15 मिनिट लग जाएगा ठीक अब इस थापना विदीस की ध्यान से समझ लीजे आपको फूल बिचा करके अक्षत बिचा करके तो उसके उपर इनकी स्थापना करनी है पहले इन सब सामान को आप अच्चे से उसमें पानी के चीटे मार ले गंगाजल के चीटे मार ले उसके बाद ही ये सारी चीजे करें बाजोट पे आपको जैसे बताया जाता है कि तीन बार आ इसमें फूल अरपन करेंगे सफेद आँक के फूल लाल जसमन के फूल या फिर सफेद जो चमपा होता है ऊसके फूल आपकरेंगे पीछे से ठीक, एक छोटा सा जंडा आपको लगाना है जंडा कैसे लगाएंगे आप, ये भी आपको बता देते हैं एक जो नारियल होता है, नारियल में आपको उनका मंतर बताया जाएगा, वो लिखना है ठीक कुमकुम से और उसके उपर जंडा गाड के आपको रखना है नायल इनके राइट के तरफ मतलब आपका लेफ्ट यह रखा जाएगा तामसिक भोग जो रहेगा वो राइट के तरफ ठीक नीबू में लॉइन को डाल करके रखना है वो राइट के तरफ ठीक मीठे में आपको रखना है जो बताया जाएगा वो राइट के तरफ, ठीक, आपको पांच बताशे लेने हैं, हर बताशे में दो जोड़ा लॉंग, फूल वाली याद रहे, फूल ना तूटा हो जिसका, वो लॉंग डाल करके आपको रखना है, अब आपको, ये तो आपको सम जो आपका आसन होगा, आसन लाल होगा, वस्तर लाल होंगे, फिर इनको आप टीका करेंगे, टीका करने का मैंने बार बार विधी विधान बताया है, लेकिन कई लोग नहीं समझ पाते हैं, तो फिर से बता देता हूँ कैसे करना है, पहले माधे में टीकिये, फिर शोल्डर से जो टीका निकले वो आप लगाईए सर पे अपने उसके बाद दूब दीप अगर बत्ती करिये आरती उतारिये इनकी उसके बाद आप संकल्प लेना चालू करें संकल्प लेने का तरीका मैंने पहले भी बता चुका है फिर से बता देता हूं अगर आपको नहीं समझ में आ साधना को या बेहट नरसिंगी की साधना को 21 दिन में प्रती दिन 5-5 माला करूंगा फिर इसका एक हवन डालूंगा ये ऐसा आपको बोलना है आप उसके आगे अपनी मनों कामना रख सकते हैं जैसे आपको शटकरम करना है तो मैं दरबार चालू करना चाहता हूं आपके न पारना चाहता हूं उस काम के लिए आपको मैं जागरत अवस्था में सिद्ध करना चाहता हूं ये आप कर देंगे जब आपने इतना कर दिया ये सारी चीज़ कंप्लीट हो गई ठीक जल को पी जाए एक लोटा जल रखिए जिसमें तुलशी के तीन पत्ते डाल लीजे पत वो भी राइट साइड रखिया गया अब सबसे पहले गनेश वंदन फिर शिव वंदन फिर गौरी वंदन फिर आपको आपके गुरू का वंदन करना है कुल देवी का वंदन करना है कुल देवता का वंदन करना है इस्ट देवता इस्ट देवी का वंदन करना है ठीक उसके के बाद आपको क्या मंतर जाब करने है जो आपको शावर बताया जाएगा अब आते हैं कि इसमें छेत्र कीलन आसन कीलन शरीर कीलन कैसे हो सबसे पहले तो सबसे में तो साधना में क्योंकि आसन ही होता है आसन मनाना अगर आसन कीलन अगर सीख गया और आसन में जो बनाते हैं वो अगर सीख गया तो सारी चीज़े सीख गए तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा कि आसन जो है आसन को आपको चाकू से कीलना पड़ेगा शरीर को पानी से कीलना पड़ेगा ठीक जो छेतर कीलन होगा वो आप दारू से कीलेंगे ठीक गोल खेरा मारेंगे जो, जब ये सारी चीजे हो गई, पूरा मतलब सेट अप हो गया, तब आप ये सारे वंदन करने के बाद, जाप चालू करतेंगे, ठीक, जाप चालू करेंगे, जाप आप पांच माला करेंगे प्रती दिन, फिर उसका हवन आपको बताया जाएगा, कि श बूत वगयरा लगे हों, तो आप नीबू में एक लॉंग उच कर उसके सर से उतार के बाल काट लीजे थोड़े से, ठीक, वो सिंपल सी चीज है, आप उससे वो बूत बलाया उतार लेंगे, ठीक, मशान किसी को लगा हो, तो आप क्या करेंगे, कलेजी, नीबू, और एक कर वहाता है काला, उसमें उतार के इसी मंतर से आप करेंगे, वो मसान उसका ठीक हो जाएगा, जितने भी भूत, प्रेद, बलाय, चुडेल, चंडाल, जिन, खबीस, बरम, डाकनी, शाकनी, ये सारी चीज़े ऐसे करके हटा देते हैं, खबीस है तो सूपा से आप हटा सकते है इनके मंतरों से, जब ये सारी चीज़ हो जाएगी तो आप इनका भोग पत्र ले लीजेगा, सिंपल है क्योंकि देखिए, आप अगर उनसे कुछ भी काम करवा रहे हैं, उनकी उरजाओं से कुछ काम करवा रहे हैं, तो अच्छा नहीं लगता कि आप ऐसे उनको रखें औ और ऐसे उनको कुछ ना दे, ये सारी चीज़े करिएगा, ठीक, अब आते हैं कि आपको समझ में तो आगया कि कैसे क्या करना है, अब आते हैं मंतर पे, ठीक, मैं शुरुआत का बस मंतर थोड़ा बहुत बताता हूँ, तो मंतर इस तरीके से रहेगा, नार सिंग, नारी का पूता, ठीक, सगर भावे भूता, तो इस तरीके से प्रकार से इसका मंतर रहेगा, अगर आप ये साधना करना चाहते हैं, आप इस साधना को सही तरीके से करना चाहते हैं, इंट्रस्टेनल साधनाव करने में तो नीचे डिस्क्रिप्शन में मेरा नमबर डला हुआ है इसकी नियूंतन दक्षणाराशी आपको बता दी जाएगी और आप इस साधनाव फिर कर सकते हैं जोकी डिस्क्रिप्शनाराशी आपको भी मालू है किस चीज़ के लिए रहती है माता मरी के मंदर निर्मान हेतु है तो आशा करता हूँ आपको जानकारी पसंद आई हो जै मामरी